है आपके अपने ऑनलाइन इंस्टीट्यूट Nishant ज्ञान के यूट्यूब प्लेटफॉर्म पर। मैं नितिन उपाध्याय आप सभी का स्वागत करता हूं, अभिनंदन करता हूं आज के अपने इस वीडियो पर। मित्रों, आज के वीडियो का टॉपिक हम लगातार आपको जो है मैंने वादा किया है कि आपको आठ के आठों शॉर्ट नोट्स वीडियो मैं प्रोवाइड कराऊंगा, तो निश्चित रूप से हम अपने वादे पर खरा उतरने के लिए यह वीडियोज दे रहे हैं। मित्रों, हमारा, हमारा काम है यूट्यूब पर काम करना, तो प्रतिदिन हम कोई ना कोई वीडियो अपलोड करते रहेंगे, लेकिन आपका यह काम नहीं है कि प्रत्येक वीडियो को आप देखें ही। जो चीज़ें आपको आ रही हैं उन चीज़ों को आप ना देखें, ऑनलाइन अपना समय ना बर्बाद करें। हमारी तरफ से आपको एक, एक, एक तरीके से समझ लीजिएगा गाइडेंस है, इसको आप मानते हैं कि नहीं मानते हैं यह आपके ऊपर निर्भर करता है, ठीक है। हमारी मजबूरी हो सकती है कि हम हमें सभी वीडियोज देने हैं, चाहे वो आसान हो चाहे वो कठिन चैप्टर हो, ठीक है, लेकिन आपकी मजबूरी ये नहीं है कि आप सभी वीडियोज को देखें ही। चलिए मित्रों, बाल विकास के बारे में आपका प्रथम फर्स्ट फर्स्ट पेपर है बाल विकास एवं सीखने की प्रक्रिया। आप लोग बहुत कठिन मानते हैं, लेकिन हम जो है शॉर्ट नोट्स के माध्यम से दो, तीन या चार वीडियो में इसे हम खत्म करने का प्रयास करेंगे। बाल विकास का अर्थ एवं क्षेत्र लिखिए। बाल विकास का अर्थ होता है बालक या बाल, बालक, बाल का मतलब क्या होता है? बालक। विकास का मतलब विकास। बालक का जो विकास होता है उसे हम क्या कहते हैं? बाल विकास कहते हैं। मित्रों, बालक क्या होता है? बालक उसे कहते हैं गर्भावस्था से लेकर के परिपक्वता अवस्था तक के बालक को जो है बाल मनोविज्ञान में स्थान दिया गया है। कब से कहां, कहां से कहां तक? जिस दिन से मां के पेट के अंदर, मां के गर्भ के अंदर गर्भाधान होता है, उसी दिन से लेकर परिपक्वता तक का अध्ययन हमें जो है बाल मनोविज्ञान में करना होता है। विकास की बात करें मित्रों, विकास क्या होता है? जीवन पर्यंत किसी न किसी रूप में विकास चलता रहता है। अगर आप लेक्चर वीडियो देखना चाहते हैं अभिवृद्धि एवं विकास के बारे में, पीडी पाठक के पूरे के पूरे लेक्चर वीडियो को लगभग लगभग काफी चैप्टर हम कंप्लीट करवाए हैं यूट्यूब पर, फ्री ऑफ कास्ट प्लेलिस्ट में मिल जाएगी, आप उसे देख सकते हैं, है ना। अगर आपको लगता है देखना चाहिए तो, अगर आप लगातार हमसे जुड़े हुए होंगे तो आप कभी ना कभी ये जरूर जरूर पढ़े होंगे, ठीक है। मित्रों, विकास का अर्थ क्या होता है? वृद्धि जो है शरीर में जो आकृति, आकार और बनावट में परिवर्तन होता है उसे हम वृद्धि बोलते हैं। जैसे हम कक्षा दसवीं में पढ़ रहे थे तो शरीर से थोड़े कमजोर रहे होंगे, वर्तमान के समय में थोड़े से मजबूत हो रहे हैं, थोड़े थोड़े हम युवावस्था को प्राप्त कर रहे हैं तो हम मजबूत होते जाएंगे, धीरे धीरे प्रौढ़ावस्था, उसके बाद वृद्धावस्था प्रारंभ होगी तो हमारी शरीर लटकनी प्रारंभ हो जाएगी। तो होता है वृद्धि। और विकास क्या होता है? आज हम जो है आपके सामने महज एक यूट्यूबर की बात काम कर रहे हैं, आगे हमारी स्थिति में परिवर्तन हुआ तो हम कुछ बेहतर कर ले जाएंगे। तो यही होता है विकास में परिवर्तन, आपकी स्थिति में परिवर्तन आ जाता है उसे हम विकास बोलते हैं, ठीक है। उत्पत्ति, वृद्धि एवं अपकर्ष, अर्थात जो विकास होता है, विकास जो है, एक मिनट, विकास प्राणियों में पाई जाने वाली स्वाभाविक प्रक्रिया है जिसमें प्राणी गर्भाधान से लेकर वृद्धावस्था तक अनेक क्रमिक शारीरिक व मानसिक परिवर्तन करता रहता है। मित्रों, विकास के अंदर स्वयं शारीरिक परिवर्तन आता है, अर्थात विकास के अंदर ही मृत्यु वृद्धि आती है। जो वृद्धि होता है शारीरिक परिवर्तन विकास के अंदर ही होता है, ठीक है। चलिए, परिभाषा ध्यान रखिएगा, परिभाषा क्या होता है? स्किनर साहब ने क्या कहा है? बालक का व्यवहार एवं अनुभव का विज्ञान क्या कहलाता है? बाल मनोविज्ञान कहता है। बालक का व्यवहार एवं अनुभव का विज्ञान ही क्या कहलाता है? बाल मनोविज्ञान कहलाता है। किसने कहा? स्किनर साहब, बी एफ स्किनर साहब ने कहा। गैरिसन, गैरिसन साहब ने क्या कहा कि बाल मनोविज्ञान का बाल व्यवहार से प्रत्यक्ष संबंध है। क्या कहा? बाल, बाल मनोविज्ञान का बाल व्यवहार से क्या है? प्रत्यक्ष संबंध है। इस बात को ध्यान रखिएगा। क्रो एंड क्रो महोदय ने क्या कहा कि गर्भावस्था से लेकर के किशोरावस्था तक के अध्ययन को हम बाल मनोविज्ञान कहते हैं। ध्यान रखिएगा, क्रो एंड क्रो, स्किनर और गैरिसन महोदय बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट है, इसी वजह से मैंने तीन दिया है, है ना। क्रो एंड क्रो ने क्या कहा? गर्भावस्था से लेकर के किशोरावस्था तक के अध्ययन को हम क्या कहते हैं? बाल मनोविज्ञान। और स्किनर साहब ने क्या कहा कि बालक का व्यवहार एवं अनुभव का विज्ञान ही क्या कहलाता है? बाल मनोविज्ञान कहलाता है। गैरिसन साहब ने क्या कहा कि बाल मनोविज्ञान का प्रत्यक्ष संबंध बाल व्यवहार से होता है। ठीक है, चलिए आगे बात करते हैं मित्रों, बाल विकास का विषय क्षेत्र। ठीक है, बाल विकास का विषय क्षेत्र क्या होता है? बाल विकास के विभिन्न अवस्थाओं का अध्ययन किया जाता है। कौन कौन सा होता है? गर्भावस्था, शैशवावस्था और उत्तर। अ, अभी देखिए यहां पे पढ़ने का प्रयास करिए, थोड़ा सा डिटेल में चीजें लिख दी गई हैं। गर्भावस्था किसे कहते हैं? गर्भाधान से लेकर के जन्म तक बच्चे के वचन और आकार में जो वृद्धि होती है उसे हम क्या कहते हैं? गर्भाधान होता है। पहला महीना, दूसरा महीना, तीसरा महीना, इस तरीके से नौ महीने के पूर्ण परिपक्व अवस्था में होने के बाद बालक का, भ्रूण का पूर्ण परिपक्व होने के बाद बालक जो है गर्भ से बाहर निकलता है। तो गर्भावस्था वही होता है, जीरो से लेकर के, गर्भाधान से लेकर के गर्भ से बाहर निकलने की पहले तक की स्थिति जो होती है वो गर्भाधान अवस्था कहलाती है। आगे बात करें शैशवावस्था, जब बच्चा जो है, अ, ब-, पैदा हो जाता है जीरो से लेकर के पाँच या छह वर्ष की आयु तक को हम शैशवावस्था कहते हैं। इसमें गत्यात्मक, शारीरिक एवं संवेदा-, संवेगात्मक क्षमताओं का विकास होता है। ठीक है, उत्तर शैशवावस्था क्या होता है? जीरो से तीन वर्ष कहा जाएगा पूर्व शैशवावस्था, और तीन से छह वर्ष की अवस्था को क्या कहा जाएगा? उत्तर शैशवावस्था कहलाएगा। इस काल में बच्चा जो है शिशु हो जाता है। ठीक है, आगे बात करेंगे तीन स। कभी कभी आप पहले पहले पूछा जाता था, पहले कहीं पर तीन सा लिखा होता था तो उसका मतलब होता था शारीरिक, सामाजिक और संवेगात्मक, लेकिन अब कहीं नहीं लिखा जाता है। ठीक है, उत्तर शैशवावस्था में शारीरिक, सामाजिक और संवेगात्मक, मानसिक, गत्यात्मक अध्ययन किया जाता है। बाल्यावस्था की बात करें मित्रों, तीन स के अतिरिक्त अर्थात शारीरिक, सामाजिक और संवेगात्मक, अ, अध्ययन के अतिरिक्त कल्पना, चिंतन, बुद्धि, भाषा, खेल, व्यक्तित्व आदि का अध्ययन किया जाता है। ठीक है, चलिए आगे बात करते हैं किशोरावस्था। किशोरावस्था क्या होता है? अंग्रेजी के अनुसार टीन, जहां पे टीन जब तक रहता है तब तक किशोरावस्था होती है। जैसे आपने कहीं कहीं पर इंग्लिश में देखा होगा टीन एजर, टीन एजर का मतलब होता है किशोरावस्था, किशोर, किशोर जो होते हैं उन्हें टीन एजर बोलते हैं। अर्थात ये जब, अ, thirteen, fourteen, fifteen, sixteen, seventeen, eighteen, nineteen वाले जो होते हैं ये कहलाते हैं किशोरावस्था, अर्थात ये टीन एजर होते हैं, है ना। ये सभी अवस्थाएं क्या होती हैं? किशोरावस्था कहलाती हैं। शारीरिक और मानसिक परिवर्तन, समायोजन, जीवन शैली परिवर्तन आदि का अध्ययन किसमें किया जाता है?
किशोरावस्था में किया जाता है। ठीक है, चलिए, किशोरावस्था मोस्ट इंपॉर्टेंट फैक्ट है। किशोरावस्था बड़े तनाव, तूफान, विरोध एवं संघर्षों का काल है। किसने कहा था? तो स्टेनले हॉल साहब ने कहा था। बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट है, आपसे कई बार पूछा गया है। आगे मित्रों ध्यान रखिएगा, प्रौढ़ावस्था क्या होता है? इस अवस्था में बालक अधिकारों एवं कर्तव्यों को जानते हुए जीवन निर्वाह करता है। इस अवस्था में बालक जो है अधिकारों एवं कर्तव्यों को जानते हुए जीवन निर्वाह करता है, इसे कहते हैं प्रौढ़ावस्था। 18 से जब ऊपर की आयु हो जाती है, इसमें बालक अपनी औकात, अपना बैकग्राउंड सब कुछ समझने लगता है, है ना। बाल विकास के विभिन्न पहलुओं का अध्ययन। बाल विकास के विभिन्न पहलू निम्न हैं। कौन कौन से हैं? शारीरिक विकास, गत्यात्मक विकास, मानसिक विकास, संवेगात्मक विकास, भाषा विकास, खेल का विकास, व्यक्तित्व का विकास। सात पहलू दिए गए हैं। आठ विभिन्न पहलुओं का जो अध्ययन किया जाता है इसे जो है बाल विकास का विभिन्न पहलू कहा जाता है, है ना। अब सारे गत्यात्मक विकास, जैसे जैसे बालक चलने फिरने में सक्षम होगा तो गत्यात्मक विकास बोलते हैं, है ना। बाल मनोविज्ञान की आवश्यकता एवं महत्व। सार्वभौम रूप से सब मानते हैं कि शिक्षा क्षेत्र में बाल मनोविज्ञान अति आवश्यक है। जेम्स ड्रेवर साहब ने कहा है कि मनोविज्ञान एक महत्वपूर्ण कारक है, बिना इसकी सहायता से शिक्षा की समस्याओं का समाधान कर ही नहीं कर सकते हैं। ठीक है, शिक्षार्थी की दृष्टि से वंशानुक्रम एवं वातावरण, विकास की अवस्था, विशिष्ट योग्यताओं का अध्ययन जो है बाल विकास में किया जाता है। शिक्षक की दृष्टि से एलिस क्रो ने कहा है कि मनोविज्ञान के सिद्धांतों का अध्ययन शिक्षक फलोत्पादक अधिगम के लिए करता है। अर्थात अगर बाल मनोविज्ञान शिक्षक नहीं जानता है तो बच्चे को पढ़ा ही नहीं पाएगा, इस बात को ध्यान रखिएगा। मनोविज्ञान व्यवहार का विज्ञान है, किसने कहा? वाटसन साहब ने। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट फैक्ट है। बाल विकास का तात्पर्य क्या है? क्रमिक परिवर्तन है। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट फैक्ट है। आपसे पूछा जाएगा कि बाल विकास का तात्पर्य क्या होता है, तो क्रमिक परिवर्तन होता है। और मनोविज्ञान जो है व्यवहार का विज्ञान है, किसने कहा था? वाटसन साहब ने कहा था। ठीक है, चलिए बाल विकास की अवस्था। मित्रों डॉक्टर अर्नेस्ट जोन्स ने जो है बाल विकास को चार अवस्थाओं में बांटा है। वैसे यही जो चार अवस्थाएं अनेक वैज्ञानिकों ने अलग अलग अपने मत दिए, लेकिन अर्नेस्ट जोन्स साहब का जो मत है वो लगभग लगभग लोग बराबर मानते हैं। शैशवावस्था क्या होता है? जन्म से लेकर के पाँच या छह वर्ष की आयु तक जो होती है शैशवावस्था होती है। बाल्यावस्था छह वर्ष से ग्यारह या बारह वर्ष की आयु को क्या कहते हैं? बाल्यावस्था कहते हैं। किशोरावस्था किसे कहते हैं? बारह वर्ष से लेकर के अठारह वर्ष की आयु तो को क्या कहते हैं? किशोरावस्था कहते हैं। प्रौढ़ावस्था की बात करें मित्रों, अठारह वर्ष की आयु को क्या कहते हैं? अठारह वर्ष के बाद की आयु को किशोरावस्था कहते हैं, प्रौढ़ावस्था कहते हैं। ठीक है, अब शैशवावस्था की प्रमुख विशेषताएं, बाल्यावस्था या और किशोरावस्था की विशेषताएं ध्यान रखिएगा। शैशवावस्था क्या होता है? जीवन का सबसे महत्वपूर्ण काल है। इसमें जो है बच्चा जीरो से पाँच या छह वर्ष की अवस्था तक होता है। फ्रायड ने क्या कहा है? मनुष्य जो कुछ बनना होता है वो शुरू के चार पांच वर्षों में बन जाता है। किसने कहा है? फ्रायड साहब ने कहा है। एडलर साहब ने कहा है कि शैशवावस्था द्वारा जीवन का पूरा क्रम निश्चित होता है। बीसवीं शताब्दी बालक की शताब्दी है, किसने कहा था? क्रो एंड क्रो ने कहा था। ठीक है, चलिए बात करते हैं मित्रों शैशवावस्था की प्रमुख विशेषताओं के बारे में। शारीरिक विकास की तीव्रता होती है, इसमें जो है अपरिपक्वता होती है, सीखने में तीव्रता होती है, दोहराने की प्रवृत्ति होती है, जिज्ञासा होती है, काम प्रवृत्ति सर्वाधिक होती है, इस बात को ध्यान रखिएगा, नैतिक भावना का अभाव होता है। अब इसे आप अगर इसके बारे में आप नहीं जानते हैं, शारीरिक विकास की तीव्रता अर्थात बच्चा बहुत जल्दी जल्दी बढ़ता है। अपरिपक्वता का मतलब कोई काम अच्छे से नहीं कर पाता है। सीखने की तीव्रता, कोई चीज़ अगर आप उसे सिखाएंगे शैशवावस्था में बहुत जल्दी सीखेगा। दोहराने की प्रवृत्ति, कोई चीज़ आप बोलेंगे तो उसे दोहराएगा। किसी चीज़ को आप दिखाएंगे तो उसके आगे वाली चीज़ जानने का प्रयास करेगा। काम प्रवृत्ति बहुत ज़्यादा होती है, आप बच्चों को देखते होंगे काम प्रवृत्ति उनकी कितनी ज़्यादा है। नैतिक भावना का अभाव होता है, ठीक है, वो अपने पिता को कारे बे रे बे ते कह के बात कर लेते हैं क्योंकि उनके नैतिक और अनैतिक बातों का कोई ज्ञान नहीं होता है। फ्रायड साहब ने क्या कहा था कि शैशवावस्था में काम प्रवृत्ति अत्यंत प्रबल होती है। शैशवावस्था में काम प्रवृत्ति प्रबल होती है, बाल्यावस्था में कम हो जाती है, फिर किशोरावस्था में काम प्रवृत्ति ज्यादा हो जाती है। ध्यान रखिएगा, पहले शैशवावस्था में ज्यादा होती है, बाल्यावस्था में बहुत ही कम हो जाती है, फिर किशोरावस्था में काम प्रवृत्ति बढ़ जाती है, ठीक है। शैशवावस्था में शिक्षा क्या होता है? वाटसन, सीखना सबसे, अ, सीखना सबसे अधिक इसी अवस्था में होता है। किसमें? शैशवावस्था में। पालन पोषण, अनुकूल वातावरण, वात्सल्यपूर्ण व्यवहार, करके सीखने की महत्ता, वार्तालाप के अवसर, व्यक्तिगत भिन्नता, ये सभी जो है शैशवावस्था में शिक्षा के रूप में आते हैं। अब इसके बारे में आपको बुक पढ़नी चाहिए, इसी वजह से बुक इंपॉर्टेंट। अगर ये चीज़ें मैं खुद पालन पोषण के अंतर्गत टॉपिक लिख करके आता तो मेरे शॉर्ट नोट्स का कोई मतलब नहीं बचता। मैं शॉर्ट नोट्स इस वजह से दे रहा हूं क्योंकि मुझे पता है कि आप लोग पहले पढ़ाई किए होंगे। अगर आपने पहले पढ़ाई नहीं की है तो पालन पोषण के अंतर्गत क्या-क्या आपको लिखना पड़ेगा आप लिख ही नहीं पाएंगे, तो आपको पढ़ना जरूरी था, ठीक है। अगर नहीं पढ़ते हैं तो पालन पोषण के अंदर दो चार शब्द तो आप लिख ही सकते हैं। बाल्यावस्था, जीवन का अनोखा काल क्या कौन सा है? बाल्यावस्था है। जीवन का आदर्श काल कौन सा है? शैशवावस्था है। जीवन का अनोखा काल कौन सा है? बाल्यावस्था है, ठीक है। इसे किसने कहा था? कोल एवं ब्रूस साहब ने। यह जो है समूह की अवस्था होती है। बालक घर से बाहर निकल करके पड़ोसियों के बच्चों से अपना समूह बनाता है। चुस्ती की आयु मतलब घूमता टहलता ज्यादा है। गंदी आयु मतलब माटी में मिट्टी, अ, उसे लग जाए तो उससे कोई दिक्कत नहीं होती है। प्रारंभिक विद्यालय की आयु भी इसे कहते हैं। विशेषता क्या होती है? शारीरिक तथा मानसिक विकास में अब स्थिरता आ जाती है। जे राज, जेम्स राज, राज साहब ने कहा है यह मिथ्या परिपक्वता का काल होता है, अर्थात जो बच्चा होता है अपने आप को परिपक्व समझने का प्रयास करता है लेकिन वास्तव में परिपक्व होता नहीं है। इसे जो है मानसिक योग्यता में वृद्धि होती है, जिज्ञासा की प्रबलता होती है, आत्मनिर्भरता की भावना होती है, सामूहिक खेलों में रुचि होती है। हाल साहब ने कहा खेल खेल में बच्चा वह क्रिया दोहराता है जो क्रिया सृष्टि के प्रारंभ में उसके पूर्वज करते आए हैं। संग्रह प्रवृत्ति का विकास होता है इसी में बच्चा कोई चीज़, अ, संग्रह करता है, जैसे एक दो रुपए के सिक्के होते हैं, तो बाल्यावस्था में यही चीज़ें होती है। आप इस पीडीएफ को जरूर पढ़िएगा। पीडीएफ आपको जो है Nishant ज्ञान टेलीग्राम चैनल पे बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट आपको मिल जाएगा। शिक्षा के बारे में बात करें मित्रों, शिक्षा जो है खेल तथा क्रिया के द्वारा शिक्षा होती है, शारीरिक विकास पर ध्यान दिया जाता है बा, बाल्यावस्था में। बाल मनोविज्ञान पर आधारित शिक्षा होती है, रोचक पाठ्यक्रम होता है, भाषा विकास पर ध्यान दिया जाता है, ठीक है। किशोरावस्था जो है सबसे कठिन काल होता है, किसने कहा है? किल पैट्रिक महोदय ने कहा है। इसे हम किल पैट्रिक या किर्क पैट्रिक भी बोलते हैं, ठीक है। मित्रों, क्रांतिकाल, उथल पुथल काल, संघर्ष, तनाव, तूफान और विरोध का काल कौन सा होता है? यही होता है किशोरावस्था। एडोलोसेंस किससे बना है? लैटिन भाषा के शब्द एडोलिसेयर से बना है, जिसका अर्थ होता है to grade to to grow to maturity, अर्थात परिपक्वता की ओर आगे बढ़ना क्या कहलाता है? किशोरावस्था कहलाता है। स्टेनले हॉल साहब ने क्या कहा? किशोरावस्था बड़े संघर्ष, तूफान एवं दबाव की अवस्था है। ये भी इंपॉर्टेंट है, दो बार मैंने लिखा। कुलहन साहब ने कहा कि बाल्यकाल जो है और प्रौढ़ावस्था, बाल्यकाल प्रौढ़ावस्था के बीच की जो काल होती है उसे हम संक्रांति काल बोलते हैं, और यही संक्रांति काल जो है हमें किशोरावस्था के रूप में देखने को मिलती है। विशेषता की बात की जाए मित्रों, विशेषता क्या होती है? शारीरिक विकास, मानसिक विकास, समायोजन का अभाव होता है। वह अपने आप को ना ही बड़ा समझता है, ना ही बालकों के साथ खेल पाता है, तो समायोजन का उसके अंदर अभाव होता है। व्यवहार में भिन्नता, काम भावना का विकास होता है, कल्पनाशीलता, अपराध प्रवृत्ति का विकास, इसी में जो है अपराधी प्रवृत्ति का होने लगता है। जब उसे पैसा नहीं मिलेगा तो पैसा जो है दूसरी जगह से चोरी करेगा, अगर चोरी पर नहीं मिलता है तो लड़ाई झगड़े से पैसा निकालने का प्रयास करेगा, है ना। आत्मसम्मान की भावना इसी में होती है, कोई कुछ बोल देगा तुरंत गाली गलौज और मारपीट शुरू हो जाएगा। रुचियों में परिवर्तन होता है, विषमलिंगी परिवर्तन अर्थात विषमलिंगी आकर्षण, गर्लफ्रेंड और बॉयफ्रेंड की प्रक्रिया शुरू हो जाती है। शिक्षा की बात करें मित्रों, सामाजिक विकास के लिए शिक्षा आवश्यक है, धार्मिक एवं नैतिक विकास के लिए शिक्षा दी जानी चाहिए, शारीरिक विकास के लिए शिक्षा दी जानी चाहिए, मानसिक विकास के लिए शिक्षा दी जानी चाहिए, संवेगात्मक विकास के लिए शिक्षा दी जानी चाहिए, यौन शिक्षा दी जानी चाहिए, सहानुभूतिपूर्ण व्यवहार करना चाहिए। ये सभी शिक्षा जो है वह किशोरावस्था में दी जानी चाहिए, ठीक है। बाल विकास के प्रमुख पक्ष या पहलू के बारे में बात करें मित्रों, निम्नलिखित पक्ष होते हैं। शारीरिक विकास होता है, मानसिक विकास होता है, संवेगात्मक विकास होता है, सामाजिक विकास होता है, भाषा विकास होता है, सृजनात्मक क्षमता का विकास होता है, कल्पना चिंतन एवं तर्क का विकास होता है। इस बात को ध्यान रखिएगा मित्रों। शारीरिक विकास क्या होता है, अभी इस इस पीडीएफ में केवल शैशवावस्था और बाल्यावस्था को कवर किया गया है, ठीक है। शैशवावस्था में विकास दो चरणों में होता है, जन्म से तीन वर्ष तक और तीन से छह वर्ष तक। इसे जन्म से तीन वर्ष तक इसे हम पूर्व शैशवावस्था और तीन से छह वर्ष तक उत्तर शैशवावस्था कहते हैं। अगर आपसे पूछा जाए शैशवावस्था कब से कब तक होता है, जीरो से पाँच या छह वर्ष आप लगाइएगा, ठीक है। चलिए, आकार जो होता है शैशवावस्था में शिशु जन्म के समय बीस इंच का होता है। लड़कियां जो है लड़कों से लगभग आधा इंच छोटी होती हैं लड़कियां जन्म के समय। प्रथम वर्ष में जो बच्चा होता है सत्ताईस से अट्ठाईस इंच का होता है, द्वितीय वर्ष में बच्चा इकतीस से तैंतीस इंच का हो जाता है और तृतीय वर्ष में बच्चा जो है चालीस से चौवालीस इंच का हो जाता है। भार क्या होता है, नवजात का जो भार होता है छः पाउंड होता है। प्रथम छः माह में जो है वह दुगना हो जाता है। तीन वर्ष में बीस से पच्चीस पाउंड का हो जाता है। एक वर्ष में तीन गुना, छठे वर्ष में लगभग चालीस पाउंड का बच्चा हो जाता है।
अब ये चीज़ें, ये जो फैक्ट हैं, ये चीज़ें आपको याद करनी चाहिए। अगर याद हो जाता है तो बेहतर है, लेकिन अगर आप एक बार पीडीएफ को जो है अपनी आंख के सामने से पढ़ेंगे, दो एक बार रिवीजन कर लेंगे तो याद हो जाएगा। मित्रों, जो मांसपेशियां होती है, मांसपेशियां जो है कुल भार का चौबीस बटा सौ होती है। भुजाओं का विकास जो है तेज गति से होता है। हड्डियां जो होती हैं, कुल संख्या 207 लिखा गया है शैशवावस्था में, लेकिन लगभग 270 होती है, ठीक है, 270 के करीब होती हैं। छोटी मुलायम और लचीली हड्डियां होती हैं बच्चों की। दांत क्या होता है, सातवें माह में दांत निकलना प्रारंभ हो जाता है। यह अस्थायी होते हैं जिसे दूध का दांत कहते हैं। पाँच वर्ष की अवस्था में ये दांत टूटने लगते हैं और नए दांत निकलने प्रारंभ हो जाते हैं, जिसे हम अस्थायी दांत बोलते हैं। सिर व मस्तिष्क, मित्रों जब नवजात की, नवजात का सिर जो है शरीर की अपेक्षा बड़ा होता है। जन्म के समय जो सिर की लंबाई होती है मित्रों, शरीर की लंबाई का एक चौथाई भाग होता है। अगर शरीर आपका, बच्चे की शरीर दो किलो का है, आधा किलो का उसका जो सिर ही हो जाएगा, ठीक है। जन्म के समय बच्चे का भार कितना होता है, साढ़े तीन सौ ग्राम होता है। और छः वर्ष के बाद जो है, छः वर्ष के बाद, छः वर्ष के बाद नहीं, छः माह के बाद, ठीक है, छः माह के बाद बच्चे का भार जो है बारह सौ साठ ग्राम हो जाता है, ठीक है। चलिए आगे बात करते हैं मित्रों बाल्यावस्था के। बाल्यावस्था में जो क्या होता है, बाल्यावस्था की एज आप जानते हैं छः से लेकर के बारह वर्ष तक की आयु, ठीक है। भार जो है बारह वर्ष के अंत तक भार जो है अस्सी से पंचानवे पाउंड हो जाता है। लड़कियों का वजन जो है लड़कों से अधिक होता है, इस बात को ध्यान रखिएगा। बाल्यावस्था में लड़कियां जो है लड़कों से थोड़ी सी बड़ी भी होती हैं और लड़कियों का विकास लड़कों की अपेक्षा थोड़ा सा बेहतर होता है बाल्यावस्था में, लेकिन किशोरावस्था में लड़कियों का विकास रुक जाता है और लड़कों का विकास बहुत तेज हो जाता है। आकार की बात करें मित्रों, लंबाई जो है धीमी गति से बढ़ती है और लड़कियों की लंबाई लड़कों से थोड़ी सी ज़्यादा होती, एक दो इंच ज़्यादा होता है। हड्डियों की बात करें मित्रों, चार पाँच वर्षों में हड्डियों में वृद्धि होती है और दस बारह वर्ष तक अस्थिर, अ, मतलब कि अस्थिरकरण होता है। दस बारह वर्षों तक आसानी से जो है बारह वर्ष तक आते आते हड्डियां इनकी लगभग दो सौ छह के आसपास हो जाती हैं। मांसपेशियों की बात करें, आठ वर्ष में मांसपेशियों का कुल भार जो है शरीर के कुल भार का सत्ताईस परसेंट होता है। अर्थात इस समय जो है कितनों भी आप, अ, मतलब कि प-, प-, परिश्रम करिए, जो स्वस्थ शरीर होता है वह जो है कुल भार का सत्ताईस परसेंट ही मांसपेशियां रहेंगी। इससे ज़्यादा मांसपेशी अगर बच्चे का है तो बच्चे को मोटापा रोग है। सिर व मस्तिष्क का जो है पूर्ण विकास हो जाता है। शैशवावस्था में पूर्ण विकास नहीं होता, लेकिन इसमें जो है पूर्ण विकास हो जाता है। दांत क्या होता है, बारह तेरह वर्ष में अस्थायी दांत पूरे निकल आते हैं, जिनकी संख्या सत्ताईस से अट्ठाईस होती है। और बाल्य बारह तेरह वर्ष का जब बच्चा हो जाता है तो बचपन का जो है भोलापन समाप्त हो जाता है। कहा जाए बच्चा जो है सयाना हो जाता है। आप उसे किसी बात को लेकर के मोल्ड नहीं कर सकते हैं। आप दो हज़ार का नोट दिखा करके उसे ये नहीं कह सकते हैं कि ये जो है पाँच हज़ार वाला नोट है, क्योंकि बच्चा जानकार हो जाता है, ठीक है ना। तो पहले वीडियो में हमने इतना ही चीज़ें आज तैयार थी, इतनी चीज़ें मैंने आपको दिया है। यह वीडियो आपको कैसी लगी कमेंट बॉक्स में आप बता सकते हैं। मैंने वादा किया है तो मैं आपको ज़रूर से ज़रूर पूरे के पूरे आठों सब्जेक्ट को कवर कराने का प्रयास करूंगा।
अगर वीडियो पसंद आती है तो यार वीडियो को लाइक कर दिया करिए, है ना, क्योंकि आपका एक लाइक हमें मोटिवेशन देता है, हम आपके लिए और बेहतर कर पाएँ, है ना। आगे शिक्षण अधिगम का सिद्धांत बच रहा है और कोई जितने सब्जेक्ट बट रहे हैं लगभग लगभग सभी सब्जेक्ट हम आपको देने का प्रयास करेंगे, ठीक है। फिर से कहूँगा, वक्त को थोड़ा वक्त दीजिए, यही वक्त आपका वक्त बदलेगा। तो लगातार परिश्रम करिए, मेहनत करिए, अपने वक्त को वक्त दीजिए, है ना। जो आज आप कहीं ना कहीं अगर आप अपना समय बर्बाद कर रहे हैं तो वह समय लौट करके आपके पास नहीं आएगा। तो आप अपना समय जहां भी दे रहे हैं, आप ये नहीं कह रहा हूं कि आप सोना बाबू से बात कर रहे हैं तो वही समय आप दे रहे हैं। आप मोबाइल पे झूठे बिना मतलब का कोई ऐप चला रहे हैं तो उसका कोई मतलब नहीं है, उसका कोई भी उद्देश्य नहीं है, केवल आप अपने माता पिता के सपनों को चकनाचूर कर रहे हैं, इस बात को ध्यान रखिएगा। आप अगर इंस्टाग्राम पे रील बना रहे हैं पढ़ाई के दरमियान, ये आपका समय है परिपक्व होने का, पढ़ाई करने का। आप इंस्टाग्राम पे अगर रील बना रहे हैं, गाने पर जो है डांस कर रहे हैं, तो समझ लीजिए हो सकता है आपका करियर वहीं बन जाए, लेकिन अगर आप पढ़ाई करने करते हैं तो पूरे इत्मीनान से करिए, क्योंकि अब समय वो नहीं है कि थोड़ा बहुत पढ़ करके आप सफल हो जाएंगे, आपको बहुत पढ़ना पड़ेगा सफल होने के लिए, ठीक है। चलिए, बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।